मंदिर और कांवड़ आपके बच्चों को भविष्य नहीं बताएंगे। आप सावन में जल चढ़ाने जाते, बेलपत्र चढ़ाते, तो क्या नीट में ऑल इंडिया कोटे में OBC रिजर्वेशन मिल गया होता? तो आप जल चढ़ा रहे थे, आप कांवड़ यात्रा में जा रहे थे, आप एक अच्छे हिंदू बने हुए थे, लेकिन आपके हक को कौन मार रहा था? और यहीं थोड़ी देर के लिए ठहरिए, आप मंदिर मंदिर जा रहे हो, खूब जाइए, हमारे समझाने से तो आप समझेंगे नहीं। आप फूले की नहीं सुने, आप पेरियार की नहीं सुने, आप संविधान की नहीं सुने, लोहिया और मंडल की नहीं सुने, कांशीराम की नहीं सुने, तो आप हमारी क्या सुनेंगे?
दोस्तों, the news beak के यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाएं।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका न्यूज़ बीक की इस खास पेशकश में। मैं हूं लक्ष्मण यादव और आज मैं आपसे एक बेहद ज़रूरी मसले पर बातचीत कर रहा हूं। ये मसला देश की आधी आबादी के OBC तबके से जुड़ा हुआ है। असल में इस देश में हुआ ये है कि इस देश की आधी आबादी, जिसे एक OBC पहचान के तहत मंडल कमीशन में 3743 जातियों को एकजुट करके एक नई पहचान के रूप में सामने पेश किया गया, वह पहचान कभी अपने हक हुकूक के लिए उस तरह से सजग नहीं हो पाई जितना उसे होना चाहिए था। और हाल के दिनों में जब हम OBC पर सीधे सीधे हमला होता हुआ देख रहे हैं, तब लग रहा है कि धीरे धीरे वह पहचान बन रही है। मसलन नीट में ऑल इंडिया कोटे में OBC आरक्षण न दिए जाने के सवाल को ही ले लीजिए। नीट का मसला पूरे देश में अब एक बड़ा मसला बन चुका है। तमाम बहुजन संगठनों में OBC संगठन शुमार हैं जिन्होंने नीट के ऑल इंडिया कोटे में OBC रिजर्वेशन न दिए जाने के खिलाफ एक मुकम्मल आवाज उठाने की कोशिश की है। यहां से आप इस पूरे परिदृश्य को देखिए। 2017 से नीट आता है, 2021 तक 11,027 OBC के डॉक्टर जो हो सकते थे उनकी सीटों पर सवर्ण लोगों को डॉक्टर बना दिया गया। लेकिन वह आंदोलन, वह तेवर, वह विरोध आपको देशव्यापी ढंग से नहीं देखने को मिला रहा होगा। दक्षिण में पेरियार की जमीन पर, फूले नारायण गुरु बसवन्ना की जमीन पर वह तेवर तो दिखता रहा, लेकिन इस बार जब नीट में OBC प्रधानमंत्री, OBC कैबिनेट बनाने के बाद एक OBC व्यक्ति को शिक्षा मंत्री बनाते हैं, तो वो झट से नोटिफिकेशन जारी कर देते हैं कि इस बार भी ऑल इंडिया कोटे में OBC रिजर्वेशन नहीं होगा। तब आप देखेंगे कि पूरे भारत में OBC तबके के भीतर एक प्रतिरोध की भावना उभर के सामने आती है।
26 जुलाई को पूरे देश में राष्ट्रीय सामाजिक न्याय दिवस के रूप में मनाया जाता है और तमाम दलित संगठनों को, आदिवासी संगठनों को आप पहचानिए, करीब से देखिए, उन लोगों को पहचानिए जो सीधे OBC सब तबके से नहीं आते, मगर उन्होंने नीट के मसले को उठाया, उस पर बोले, उस पर लिखे, उसको अपनी कवरेज में शामिल किया। वैसे ही उन संगठनों को पहचानिए जो उत्तर प्रदेश, बिहार से लेकर के मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु तक नीट के मसले को उठाए। और अब ये देखने को मिल रहा है कि सरकार इस पर बैकफुट पर है। तो अब आप इसको समझिए ना कि आप सावन में जल चढ़ाने जाते, बेलपत्र चढ़ाते, तो क्या नीट में ऑल इंडिया कोटे में OBC रिजर्वेशन मिल गया होता? या जल तो चढ़ा ही रहे थे, फिर ये आपकी हकमारी कौन कर रहा था? ये जो 40,000 के आसपास सीटों में से 11,000 सीटों पर OBC के लोग नहीं बने थे, ये कौन रोक रहा था? यूपी के 69,000 शिक्षक भर्ती मामले में से आपको मिलना चाहिए था 27% आरक्षण, OBC को मिला 3.80%। तो आप जल चढ़ा रहे थे, आप कांवड़ यात्रा में जा रहे थे, आप एक अच्छे हिंदू बने हुए थे, लेकिन आपके हक को कौन मार रहा था? कौन था जो 27% आरक्षण तक लागू नहीं होने दे रहा है? कौन है वो जो आपके लिए लड़ भी नहीं रहा है? इसको आप पहचान रहे हैं। और यहीं थोड़ी देर के लिए ठहरिए, आप मंदिर वंदिर जा रहे हो, खूब जाइए, हमारे समझाने से तो आप समझेंगे नहीं। आप फूले की नहीं सुने, आप पेरियार की नहीं सुने, आप संविधान की नहीं सुने, लोहिया और मंडल की नहीं सुने, कांशीराम की नहीं सुने, तो आप हमारी क्या सुनेंगे? आप भगवान की सुनते हैं। आप खूब पूजा करके थोड़ी देर बैठ करके एक बार सोचिएगा कि नीट में जो बैकफुट पर सरकार है ये कैसे है। ये 69,000 शिक्षक भर्ती मामले में अभी जो दबाव बन रहा है कैसे बन रहा है? ये वो थोड़े से जागरूक लोग हैं OBC तबके के जो त्रिवेणी संघ, अर्जक संघ, ज्योतिबा फूले, सावित्रीबाई फूले, जगदेव बाबू, रामस्वरूप वर्मा, पेरियार ललई सिंह यादव, चंद्रिका प्रसाद जिज्ञासु, मंडल कांशी राम, लोहिया की विरासत वाले जागरूक OBC हैं जो आपके हिस्से की लड़ाई लड़ रहे हैं। और जो संविधानवादी दलित और आदिवासी हैं ना, वो इस लड़ाई में आपका साथ दे रहे हैं। मैं आपसे ये अपील करने आया हूं, ये एक दृश्य दिखाने आया हूं। अभी भी आप नहीं समझेंगे कि मंदिर में आपका हक है या सड़क के आंदोलनों में आपका हक है। आपके बच्चे शिक्षित हों, उनको रोजगार मिले, उनको हक मिले। 52% आबादी को मंडल कमीशन ने कहा कि 52% होना चाहिए। 7 अगस्त आने वाला है दोस्तों। 7 अगस्त 1990 को इस देश में मंडल कमीशन की दो अनुशंसाएं लागू हुई थी। उस मंडल कमीशन की जिसमें कहा गया था कि 50% अपर लिमिट है इंदिरा साहनी जजमेंट के बाद, नहीं तो मिलना तो इनको चाहिए आरक्षण 52% जितनी आबादी है। मिला कितना? 27।
अब तो सब कुछ OBC में हो रहा है, तो एक बार अपने हक के लिए सड़क पर आइए ना और कहिए कि जब EWS आरक्षण 15% आबादी है सवर्णों की, आरक्षण दे दिया आपने 10%, तो 5% आरक्षण उन सवर्णों को और दे दीजिए और जाति जनगणना कराइए। देखिए जितने दलित हैं उतनी सीटें दलितों को, जितने आदिवासी हैं उतने आदिवासियों को, और जितने OBC हैं उतना सीटें आरक्षण OBC को दे दीजिए और बनाइए हिंदू राष्ट्र। थोड़ा सा इन सवालों पर विचार करिए। 7 अगस्त फिर से आपके सामने आ रही है, वो आपसे सवाल पूछेगी कि पीढ़ियों ने जो आपके हक की लड़ाई लड़ी ना, वो आपके सामने से छीनी जा रही है, कभी NEET के रूप में, कभी 69,000 शिक्षक भर्ती मामले में, कभी जाति जनगणना नहीं कराने में। जाति जनगणना होगी नहीं, आपके बच्चों का भविष्य खतरे में है। मंदिर और कांवड़ आपके बच्चों का भविष्य नहीं बताएंगे। और आप अपने समाज के उन लोगों के साथ खड़े हुए जो जागरूक हो चुके हैं, जो आपके हिस्से की लड़ाई लड़ रहे हैं, और वो बहुजन एका की तरफ चलिए। और 7 अगस्त को पूरे देश में एक राष्ट्रीय आंदोलन खड़ा करिए और इस देश की आधी आबादी के आधे लोग भी अगर जागरूक होकर के पूरे देश में मंडल दिवस मनाते हुए, सामाजिक न्याय और OBC दिवस मनाते हुए कहें कि OBC को उसके हक, उसके हिस्से का हक OBC प्रधानमंत्री और OBC कैबिनेट तत्काल दे, जाति जनगणना कराए, 27% को आरक्षण 52% करे, यह देश बदल जाएगा। आप देख रहे थे न्यूज़ वीक। बहुत बहुत धन्यवाद।